कि हैं गाइज वेलकुम बैक तो मैं चैनल दिस इस नेजिस सिंग यह वाचिंग टैग पाइट गाइज एम सो सौरी काफी टाइम से वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था मैं सर्वर के सीरीज अमरी चल देती लास ताम पे और काफी बिज़ी सीरीज था इसे मैं रेगुलर नहीं उपा रहा था अब मेरी कोशिश यह रहेगे कि मैं अभी आपके लिए रेगुलर रहा हूं और रेगुलर आपके लिए वीडियोस अपलोड करूँ तो जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में सर्वर कोर के इंस्टोलिशन को देखा था कि कैसे सर्वर को इस्टॉल किया क्मांड बेस्ट है तो कमांड के लिए हम लोग 2-3 तूल का यूज कर सकते हैं जो कि है आपका एक तो कमांड प्रोम विंडोस का जो आपको पता है दूसरा पावर्शल है तीसरा सर्वर कन्फिगेशन टूल जो की आपके पास विंडोस सर्वर के अंदर अबलेबल होता है उसके थूरु भी आप कन्फिगेशन कर सकते हों तो सबसे पहले मैं आपको लेकर चलऑ कि हमरेपास सर्वर कौर का यह आप देख सकते हैं यह मेरा अब है यह पुरका पूरा पूरा पूर आपका ब्लेक है ब्लैक है स्क्रीन और यह कमांड प्रोम्ट सब सबसे पहले ढ़न करना है प्रेस कंट्रोल और लिली टो लॉग इन तो सबसे पहले आपको लॉग इन करना है जो भी आपका पास्वर्ड है एड्मिन का वो आपको यहां पेंटर करना है और अभी जो मेरे पास जो आपके स्क्रीन देख रहे हो ब्लैक कलर की आपकी कमांड प्रोम के इंटरफेस हैं और यहां पर आप किसी भी तरह की जिवाई आप नहीं देख सकते हैं तो सबसे पहले अगर मुझे करना है जैसे कि आई-पडर्स कंफिगर करना हो सबस्टम करना इम चेंज करना हो और फाइल डिसेबल करना हो अल दा तिंग्स इस सारी चीज आम आज के वीडियो में द इसके आठ नहीं तरह यहां पहर आपके पास दिख सकते हैं कि सर्वर कनुगश्यशनख था इसवत फीय prends में र्गाइज बहुत ही ऑफ्या सबस्ट्स करना है इसके तुरो आप देख सकते हैं कि ऑगर एपको ड्मेन जॉइं कराना था है वर्गूं में भुरू पकर आपको आपको computer का name change करना है तो press 2 अगर आपको add administrator local account में अगर किसे को add करना है तो आप number 3 press करेंगे तो यह सारे जो numbers दिए हैं इसके according आप कर सकते हैं जैसे आपको IP address configure करना है तो आपको press करना 8 number network settings के date and time change करना तो press 9 तो action में कहा है कि यह server configuration tool है यह बहुत ही limited command के साथ है आप सारे के सारी configuration आभी है इसके थूर नहीं कर सकते इसके लिए हमारे पास दूसरा option है powershell तो basically हम सारा कर सारा command powershell के थूर ही करेंगे क्योंकि powershell जो है guys आने वाले feature में बहुत ही useful चीज़ है और powershell के बिना आप server core है कोई भी server के उपर काम नहीं कर सकते क्योंकि आने वाले time जो है वह पूरा कप्र automate होने वाला है तो इसलिए हम लोग जो configuration सीखेंगे वह हम लोग powershell के तुरू करेंगे ठीक है लेकिन मैं इस configuration tool का कैसे यूज करिया जाता है वह मैं आपको सिखाऊंगा तो जैसे कि मुझे मान के चलो computer का name change करना है तो अभी जो computer का name आप देख सकते हैं कुछ when hyphen नंबर में कुछ इसते किसा नाम शो कर रहे है तो अगर मुझे यह computer का name चेंज करना है तो प्रेस्ट नंबर इस नंबर करना है एंटर करना है अब आपको करना enter the new name तो जैसे मैंने दे दिया एस-core एस तो कि मैं सेके एज और हाइफन सर्फर यह मैंने नाम दे दिया और जैस प्रेस एंटर जैसे करेंगे और उसके बाद देखेंगे जो नाम हमने चेंज किया भी सर्वर सर्वर कोर वह नम आपको यहां पर आ जाएगा वेट कीजिए सर्वर को रिश्टार्ट होने देते करें को यह जाइज इतना लाइट वेट ऑपरेटिंग सिस्टम होता है को किसे पूझ जी होई तो नें तो आप देख सकते हैं कितनी जल्दी जो है कोई रिस्टार्ट हो के आ गया है तो इसलिए जो यह उप्रेटिंग सिस्टम में काफी लाइट बेट होता है तो हम यहां से एडमिन 123 आओ यहां पर यहां पर यहां पर चैक कर सकते होस्ट नेम होस्ट नेम हमने भी लिखा था एसकोर हाइफन सर्व तो जो नेम आपने दिया है वही नेम इसके उपर आ गया है तो आप एसकोंफिक्ट फॉरसर टाइप कीजिए कि आप देख सकते कि जो नेम है वह इस तरीका से आ गया है तो अगर आपको किसी वी तरीक अपर उसट करना है तो नंबर को सर्वर को रिसटार्ट करना है ठोख सब्सक्राइब करेंगे एंटर और यह आप से कंफर्मेशन के लिए करना है आपको यह आपका सर्वर लॉग आफ हो गया और अगर दुबार से लॉग इन करते हैं हम यहां से एंटर पासवर्ड करेंगे क्योंकि सर्वर को काफी है इसमें सारी कंफिक्शन नहीं कर सकते तो हम लोग यहां पर यूज करेंगे वह पावर्शल के उस करेंगे तो पावर्शल के उसकरने के लिए सबसे पहले मुझे या इस कंफिक्शन टूल से एकजिट होना पड़ेगा तो एकजिट करने के लिए आपका नंबर होता है 15 आपको यह से 15 नंबर प्रेस करना है तो जैसे मैं 15 नंबर प्रेस करूंगा या स्क्रिन ब्लैक होगी मतलब यह आपका कमाड़ प्रोम्ट आगया वापीस से जो नॉमल कमाड़ मिन रिफ्ट है तो अब मैं यहां से क्या करूं हो घज्ञा इस मैं पावर्शल का उनुज करूं गए तो पावर्शल को ओपन करने के लिए आपको कमाड़ क्या देना है यूज कर सकते हैं give me a second मुझे इसके विड़ो तोड़ा सेट करना पड़ेगा give me a second okay now so सबसे पहले हम PowerShell के थुरू कुछ command हम देखते हैं कि अगर मान के चलो कि मुझे IP configuration देखना हूँ तो गाइस अभी server के उपर मैंने कोई भी manual IP address इस नहीं दिया है इसको पर अभी dhcp के थूरू इसमें IP address मिला हुआ है तो पहले में IP address देखना है तो यह उपर वाला जो स्क्रीन है ब्लैक वाली गाईस वह का command prompt और नीचे वाला गाईस हो है PowerShell ठीक है so command prompt पर अगर मैं जाता हूँ मैं ब्लैक वाली स्क्रीन पर यहां पर मैं IP config कमार दोंगा now you can check the IP address there is 192.168.122 और subnet mask का यह है और यह default gateway है तो यह जो आप पर IP address में है guys वह आपका dhcp के थूरू मिला हुआ है लेकिन server एक ऐसा operating system होता है यह server एक ऐसा device होता है का ऐसा machine होता है जहाँ पर हम लोग dhcp through IP नहीं देते हैं वहाँ पर manual IP address configure करते हैं तो अगर मुझे manual IP address configure करना है server core को तो मैं कैसे करूँगा तो उसके लिए मुझे powershell क्या use करना पड़ेगा तो powershell पर अगर आपको चेक करना है configuration तो पावर्शल की जो command तो गाईज अलग होती है जो command आप command प्रोंड पर देते हो गाईज वह सेम कमांड आपका पावर्शल एक्जीकूट कर लेता है लेकिन जो पावर्शल की command है वह command प्रोंड पर नहीं चलते गाईज तो अगर मैं ipconfig command दूँ, ipconfig, तो यह जो command है guys, यह आपके ip address की information को check करने के लिए होता है, same command जो हमने यहाँ पर तो same output है, लेकिन यह जो command है guys, यह command की है, यह actual legacy command इसे बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि जो command prompt है, वो आपके legacy command को support करता है, लेकिन जो powershell की actual command है, वो अलग होती है, ip address की configuration को get net hyphen net ip configuration, देखिए, यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे बड़ी है tool है, पावर शेल का की, आपको command type करना, get, जैसे मैंने get net ip con, लिखा, और जैसे मैं tap करूँगा, तो automatically यह command जो है, fulfill हो जाएगी, तो सबसे बड़ी option है, कि आपको command याद भी नहीं है, तो आप कुछ word type की जो tap दीजी और आपके पास जो command वो fulfill हो जाती है, तो get net ip configuration होता है, check करने के लिए, what is the ip address, तो आप enter करेंगे, तो यहाँ पर आपको थोड़ से wait करना है, और यहाँ पर आपका जो ip address की configuration जो है, वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो ip gateway और यह इसका DNS address है, ठीक है, तो अब मुझे अगर इसका ip address और यह सारी चीजे configuration मुझे manually करना है, अब यह जो ip address मिला हुआ है, इसको dhcp से मिला हुआ है, तो हो सकता है कि अगर future में ip address change हो जाए, तो server की जो ip address हो जाए, यह कोई अच्छी बात तो नहीं है, तो हम क्या करे सबसे पहले जो command type करना है, वो type करना है new, new hyphen net ip address, जैसे अब टैप किया, अपने आप command इसने execute ले लिया है, तो new hyphen net ip address, उसके बाद आपको space देखे, command देना है, inter interface, interface index, interface index number, अब guys, interface index number होता क्या है, तो इससे पहले मैं आपको बदा दूँ कि अगर मान के चलो कि मिझे ip address, अब मेरे पास multiple, एक server के उपर multiple, आपके NIC card लगे होई, land card लगे होई, तो उन में से किसी एक के उपर अगर आपको ip address configure करना है, तो उसके लिए आपको index number चीए होता है, या तो फिर आपको interface का name डालन होती है, get net adapter, get net adapter, इससे आपको आपके interface का जो number है, index number वो पता लग जागा, या तो जो name है, वो पता लग जागा, तो हमें दो name, दो में से कोई चीज़ की requirement होती है, या तो name पता होनी चाहिए, या तो इसका index number, तो enter करते हैं, तो यह आपके interface का number है, ethernet 0, और इसका index number देख हैं, तो उसका index number आपको यहाँ पर पता होना चाहिए, तो अगर आपको interface का index number देखना है, तो आपके command यह देना है, get net adapter, तो यहाँ पर इस interface का index number है, वो 2 है, तो अगर मुझे इस interface को पर कोई configuration करना है, कोई IP address के configuration करना है, तो मुझे यह index number वहाँ पर mention करना होता है, अगर म एक नंबर को एक Interface को एक Interface and number जो एसाइन होडाता है तो चाहे तो आप नेम दे सकते हैं चाहे तो आप इंडेक्स नंबर दे सकते तो लेकिन हम यहाँ पर Index number के थूरो हम इसकें अंदर aConいう के करेंगे बतातों कि Index सख्स नंबर आपका होता है interface की identification के लिए ठीक है सो यहाँ पर हमें क्या करना है interface को पर IP address अभी जो इसका interface का जो IP address है अगर मैं यहाँ पर get net IP configuration type करूं तो अभी इसका system का IP है 192.160.112 तो अब मुझे इसको पर configure करना है 192.162.200 तो कैसे करेंगे तो सबसे पहले आपको करना है new new hyphen net ip address यह command होगा उसके बाद आपको interface के index number देना है two तो hyphen interface interface index space देके number two उसके बाद आपको hyphen IP address अगर आपको IP address देना है तो IP address space देके क्या IP address अखना चाहते हूं 192.168.200 and hyphen prefix मतलब subnet mask अब subnet mask जो होता है गाईज वह 255 255 25.0 होता बाद यहां पर आपको prefix length देना होता है तो यहां पर class C का IP address है तो class C का प्रिफेक्स लेंता है वोगाइस 24 होता है स्वारी स्पेस देके 24 टाइप करना है और इसके बाद आपको यहां पर देना है default gateway default gateway and what is the default gateway 192.168.0.1 यह मेरे default gateway जो मेरे router का Wi-Fi router का address है ताकि मैं इस interface server को internet के साथ भी connect कर सको तो मुझे इसके लिए gateway चाहिए होता है तो करणवान क्या होती है new net IP address इंटर्फेस के index number कौन से interface को पर आप IP address असाइन करना चाहिए तो वो number IP address का switch लगा कि आपको कौन सा IP address क्या रखना है prefix line 24 and high space देके default gateway आपको क्या रखना है and press enter जैसी अब मैं को टाइप करना है get net IP configuration एंटर नाओ यू कन सी 192.160.200 और इसका default gateway भी आगया है तो अब हम क्या करते हैं यहां से अब हम पिंग करते हैं Google को क्या देखते हैं कि क्या इसको इंटेनेट मिल रहा है नहीं नहीं मिलना तो हम यहां पर लेखेंगे www.google.com तो जैसे मैं एंटर मारेंगे तो मेरे पास प्रिंग रिक्वेस्ट होया गाईज वह फेल्ड हो गया क्यों क्यों क्योंकि गाईज अभी इसके अंदर अभी मैंने है कोई dns address set नहीं किया है अगर मैं यहां पर कमांड दू आई-पी-config-space-slash-all now you can see ip address तो ठीक है default subnet mask भी ठीक है default gateway भी ठीक है but you can see there is no dns address कोई dns address नहीं तो अभी हां पर dns address भी set करना पड़ेगा otherwise मेरी जो यह internet से दाथ communicate तो नहीं करवागा अगर मैं ping.8.8.8.8 करूं now you can ping but मैं अगर मैं किसी domain name को resolve करना चाहूं www.google.com तो यह काम नहीं कर रहा है क्योंकि dns address में set नहीं है तो dns address कैसे set करेंगे तो उसके लिए में क्या करना होगा अगर मैं भी आपको देखाऊं get net ip configuration तो यहां पर कोई भी dns address information नहीं आ रही है तो मुझे कैसे करना है यहां से clear करेंगे screen को तो अगर मुझे dns address set करना है तो कैसे रिखेंगे हम लोग सबसे पहले लिखेंगे set dns CLI client server dns client CLI e anti client server address set hyphen dns client server address यह type करना है space देना है उसके बाद कौन से interface को पर आपको dns set करना है तो interface index number आपको देना है number two उसके बाद आपको यहां पर देना server addresses sorry hyphen लगा के server addresses और यहां पर आपको bracket के अंदर कॉलर लगाना है दो और 8.8.8.8 और प्रेस एंटर अभी आप देख सकते कि आपको आपको जो dns address से वो सेट होगा एंदर कन्फिक्शन करने के लिए वेरिफाय करने के लिए get to net to IP configuration लाइवकान सी एड डॉट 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 इट सैट अब हम यहां से पिंग करते हैं वापिस अब देख सकते हैं कि जो मेरा डोमेन नेम है वो आईपी के साथ रिजॉल्फ कर पा रहा है ठीक है अब यहां पर जो dns server है गाईज वो 8.8.8.8 है सिंगल डिनस server है तो जैसे कि आप जानते कि हमारे पास एक सब्सक्राइब कर सकते हैं तो कैसे करेंगे उसके लिए आपको फिर से होई कमांड देना है सैट हाइफन DNS क्लाइंट सर्वर एड्रेस यह प्रेस करना है इंटरफेस इंडेक्स नंबर आपका टू जो भी इंटरफेस का नंबर वो देना है सर्वर एड्रेस अब यहां पर आपको गाइस करना क्या है डवल कॉलन के अंदर जब आप 8.8.8.8 लिखते हैं इसमें कॉमा देके यहां पर नहीं जो इंवर्टिड कॉमा का खता मोरा है वहां पर कॉमा देना है फिर आपको विदाउट एनी स्पेस फिर से आपको दो इंवर्टिड कॉमा लगाना है और 8 8.8.4.4 तो इस तरीके से आपको एंटर अगर मैं थोड़ा सबको इसको जूम कम करके दिखाता हूं तो आपको यह आपको कमांड अच्छे तरीके से दिखें ना यू कन सी अब यहां पर देख सकते हैं कमांड आपको पूरा दिखरा होगा तो आपको यहां पर डबल कोड के अंदर 8.8.8.8 डबल कोलन खतम करना है कॉमा लगाना विदाउट इनी स्पेस फिर कोलन के अंदर आपको सेकंडरी डिनस देना है तो आप देख सकते हैं मेरे पास कोई एर्र तो आया नहीं है तो अभी हम कर लेते हैं चेक कर लेते हैं फिर से कमांड होता है आपका गैट तो होस्ट नेम अगर हम देखते हैं तो अभी सर्वरका को नाम क्या है और यह हमने दिखा था सर्वर कनस्वेशन टूल के थरू लेकिन अब हम इसको करेंगे पावशल के तूल अगर पावशल के थरू मुझे अगर अगर कंपिटर का नीम चेंज़ करना हूँ तो कैसे करे कि रिनेम हायफन कम्पूटर देन उसके बाद नियू नेम स्पेस देके जो भी आपके कम्पूटर का नेम है अब मैं यह आप लिए डिकाँ ता हूं इस इस सर्वर एक काम बता है सर्वर अन्डर स्कोर कोर अंडर स्कोर जिरो वन यह मैं अपने सर्वर का नायम रखना चाहता हूं और उसके बाद आपको एक स्विच लगाना है री स्टार्ट का तो जैसे एंटर करेंगे यह हम सु स्वारी और यहां पर मैंने गलती क्या करी है कि यहां पर मुझे अंडर स्कोर नहीं लगाना है हाइफन लगाना है तो जैसे मैं एंटर करूँगा यह यह मेरे रखन हो रहा है वेट करते हैं जब तक रहता हिस्टार्ट होता है और आप देखेंगे कि अफर रिस्टार्ट जो मने सर्फर हाइफन को राइफन 0 1 लिखा था तो वही नेम इसका भी आ जाएगा तो वेट करते हैं ज्याद़ टाइम लगेगा नहीं क्योंकि यह सर्वर को रहे तो काफी जल्दी जो है यह रिस्टार्ट हो जाता है है ओके नाओ यहां पर कॉंट्रोल डिलीट एंटर यूरिजर नेम और होस्त नेम स्वरी होस्त नेम यू कन सी नाव अभी अब का चैन्ज हो चुका है तो वापिस से हम लोग पावर शेल को ओपन करते हैं ही बार किस्टार्ट पावर शेल कि नव अब हम यहां पे कुछ और कन्ति शचींट है तो सबसे पहले हमिलगे और क्या करेंगे विवल चन्क पर ने राइब हैंगिए हॉए का है अधा पर हमने हम तो इने का चैन्ज़ कर लिया और हमने यहां पे जो आई-पी एंडर्स है और नेक्स्ट जो है गाईज अब हम यहाँ पर फाइरवाल की सेटिंग को देखते हैं ठीक है तो फाइरवाल की सेटिंग को देखने के लिए आपके पास होता है Get Net Firewall Firewall Profile Enter करेंगे तो यहाँ पर मैं तोटा सा इसको Zoom कर लेता हूँ Maximize कर लेते हैं तो यह Total आपके को बता है कि जो हमारे पास Windows की जो Firewall इसके Total 3 Profiles होते हैं Domain Private and Public अभी जो गाईज इस पर Firewall है वो Disabled है 3 प्रोफाइल के लिए domain के लिए भी आप देख सकते हैं Sorry domain के लिए अब देख सकते हैं False आ रहा है देखिएंची यह आपका name उपर आ रहा है domain अंदर नीचे False मतलब डूमेन के लिए भी मैंने Firewall को off किया हुआ हुआ है प्राइबट के लिए भी off किया हुआ हुआ है और पब्ले के लिए भी आफ किया हुँआ है लेकिन अगर मुझे यहां पर और करना है तो पहला यह को करूद करने के लिए आपके पस कमार होती है set net fireball profile fireball profile यह command देना है space उसके बाद आपको profile keyword लगाना है और उसके बाद आपको concept profile के लिए enable करना है domain के लिए भी करना है मुझे space नहीं देना domain, private, public तो तीन profile है domain है private है public लिए तीनों के लिए मुझे क्या करना है enable करना है अभी by default यह off नहीं है guys on है sorry अभी जो fireball है वो off है मुझे अभी इसको on करना है तो switch लगांगे enable का और true तो set net fireball profile profile keyword लगा कि आपको तीनों profile यहां पर देना है या अगर आप चाहते हो कि मैं सिर्फ पब्लिक के लिए ही on करना चाहता हूं private और domain के लिए नहीं करना चाहता तो यहां पर आप सिर्फ पब्लिक को डाल दीजिए कोई दिक्कत नहीं लेकिन फिलाल अभी मैं तीनों के लिए करूँगा तो दोमेन लिख लेते हैं और कॉमा देके प्राइवेट तो यह आप आगे पीछे कर सकते हैं अब यह देख सकते कि यहां पर कोई एरर नहीं आया अब वेरिफाइए करने के लिए अब कैसे चेक कर सकते हो तो चेक करने के लिए में getNetFirewall profile sorry यहां पर profile enter करेंगे तो अभी सब 20 के लिए क्लिए क्लिए गया है तो पहले false तहीट अब क्या आगests ग्तूरू इन डूर्ली के लिए भी इप्राइट के लिए और डूमें के लिए भी तो अब इसको करने के में काम करते के मेरे पासे PCA Windows XP का अब हुक्ष is तो शॉरी ओके नोव यहां से हम क्या करेंगे कमांड प्रोम चाहते हैं और पिंग करते हैं 192.168 0.200 अमने में मशीन का नम आई-पी रखा था तो पिंग करते हैं अब यह पिंग नहीं हो रहा है because of firewall मेरा भी on है तो मुझे firewall को off करना है तो कैसे करेंगे firewall को off कि जैसे हमने enable किया था वैसे ही करना है आपको लिखना है सेट कि नेट कि फायर बॉल कि प्रोफाइल हाइफन प्रोफाइल का स्विच देंगे नहीं है डोमें के लिए भी करना है प्राइफ के लिए भी करना है अब आज है कि लिए द्युक्त और प्राइफर सुखते हैं कि हनόσे प्यों चीffelा कर लिए है और तो यह था कुछ basic configuration अगर server core को में manage करना, IP address configure करना, name change करना हो, DNS change करना हो, आगे आगे आपको PowerShell से और भी चीज़ सिखेंगे, जैसे user create करना, सारी चीज़े, टेकिन एक basic configuration था कि यह आप server core deploy कर रहे हो, तो उसको पर IP address कैसे configure करोगे, नाम कैसे change करोगे, ठीक है, और firewall कैसे disable करना है, यह basic configuration जो की required होती है, तो इस वीडियो में इतना ही guys, और next वीडियो में हम लोग server core के बारे में और देखेंगे, और कुई चीज़ा सीखेंगे, तो तब तक के लिए guys, goodbye, till then, bye bye and take care, और guys, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं, तो please इसको like केजिए, comment केजिए, अगर आपको वीडियो पसंद नहीं है, तो please यह भी बताएं कि वीडियो पसंद क्यों नहीं आ रहे है, तो मेरी खुशी होगी कि मैं आगे और बहतर वीडियो आपके लिए प्रोवाइड क